नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। और आज हम लोग जानने वाले हैं machinery hazard के बारे में। मशीनरी में दो तरह के हजार्ड होते हैं, mechanical और Non Mechanical दोनों होते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में mechanical Non Mechanical hazard देखने वाले हैं और इसके बाद इसको कैसे कंट्रोल करें, यानी कि फिक्स guard, इंटरलॉक्स ये कैसे यूज़ करते हैं और इसके क्या मतलब कि स्टैंडर्ड होनी चाहिए, इसके नेक्स्ट 9.4 में हम लोग जानेंगे। तो ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगा, मतलब ये element टोटल कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं machinery hazard के बारे में। किसी भी मशीनरी में दो तरह के हजार्ड होते हैं। हजार्ड आप समझते ही होंगे, यानी कि कोई भी ऐसा चीज़ जिसमें नुकसान पहुंचाने की क्षमता हो उसे हम हजार्ड बोलते हैं। क्योंकि अगर ये कन्फ्यूजन आपको क्लियर नहीं होगा ना तो प्रॉब्लम होगा फिर समझने में। तो mechanical hazard और Non Mechanical hazard में mechanical क्या होता है, कंटेक्ट विथ और being caused by moving parts. ये जो मूविंग पार्ट्स है ना, ये सब mechanical hazards में आते हैं, जितने मूव करते हैं। बट कुछ चीज़ मूव नहीं करते हैं बट हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, जैसे कि उसको Non Mechanical hazard में लेते हैं, जैसे कि जो साउंड निकलता है, जो वहाँ से वाइब्रेशन निकलता है मशीनरी वगैरह से, फ्रॉम पावर सोर्स और things being emitted by the machine, ठीक है ना। तो ये कुछ दोनों हम लोग इसमें वन बाय वन करके जानेंगे। उसके पहले हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि मैं आपका वीडियो का वेट करता हूं और काफ़ी अच्छा लगता है, तो thanks जी घनश्याम रेड्डी जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे वीडियो का वेट करते हैं और सारे वीडियो को वॉच कर रहे हैं। और मेन बात है कि आप इससे बेनिफिट ले पा रहे हैं, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा है कि चलो मेरे समय का यूज़ हो रहा है। तो आइए स्टार्ट करते हैं mechanical hazard. Mechanical hazard आप जानते हैं कि मैंने बताया कि मूविंग पार्ट्स के चलते जो हजार्ड क्रिएट होता है उसको हम लोग mechanical hazard बोलते हैं। जैसे क्रशिंग, क्रशिंग में क्या होता है कि किसी दो ऑब्जेक्ट के बीच में आप आ जाएं तो इसको क्रशिंग बोलते हैं। हम एक एक करके समझेंगे, बट यहाँ पे थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट समझ लेते हैं। शियरिंग में क्या होता है कि दो फोर्स लगता है बट एक दूसरे के आमने सामने नहीं, बट मतलब कि थोड़ा सा हट के लगता है, ठीक है ना। इसको हम लोग शियरिंग फोर्स बोलते हैं। जैसे कि कैंची जो काटता है ना उसको शियरिंग फोर्स बोलते हैं, क्योंकि दोनों आप देखेंगे एक दूसरे के अलग अलग मतलब कि पैरेलली रहता है बट एक दूसरे को टच करता है केवल। कटिंग एंड सीवियरिंग में क्या होता है कि आपका बॉडी पार्ट्स कोई कट गया, अलग अलग दो टुकड़ों में बट गया। कटना भी दो तरह का हो सकता है, एक तो आधा कटना और एक पूरी तरह से अलग अलग होना। तो वही चीज़ है कटिंग और सीवियरिंग।
इंटेंजलमेंट में क्या होता है, जैसे कोई मूविंग पार्ट है उसमें आपको बस कोई चीज़ आपका फंस जाएगा और आपको उलझा देगा, पूरी तरह से आपको लपेट लेगा उसमें, है ना, तो ये है। और ड्राइंग इन और ट्रैपिंग में क्या होता है, ड्राइंग इन मतलब जैसे कोई मूविंग पार्ट है उसमें आपका कुछ चीज़ फंस, जैसे गियर वगैरह में फंसने से आपको खींचना स्टार्ट करेगा अंदर की तरफ, है ना, इसको ड्राइंग इन और ट्रैपिंग बोलते हैं। इम्पैक्ट में क्या होता है, कोई चीज़ आके आपको धक्का दे दिया, जैसे कोई रोबोट का आर्म मूव कर रहा था आपको धक्का दे दिया, कोई मशीनरी से आपको धक्का लग गया, है ना, तो ये क्या है, इम्पैक्ट बोलते हैं। और स्टेबिंग एंड पंचिंग आप समझते ही होंगे, जैसे कि कोई चीज़ छेद देना, जैसे कि आपको नेल है, कांटी, और आपको पंचर कर देता है, इस तरह का जो होगा mechanical से रिलेटेड, उसको हम स्टेबिंग और पंचिंग बोलेंगे। फ्रिक्शन और एब्रेजन जो है, फ्रिक्शन समझते हैं कि जैसे कोई व्हील मूव कर रहा है, आपने टच कर दिया तो क्या होगा, वो एक जो स्किन का लेयर है वो हट जाएगा, है ना, यानी कि छिल जाना फ्रिक्शन के कारण। जैसे आप रोड पे अगर गिर जाते हैं तो क्या होता है, आपका जो स्किन है वो पूरी तरह से वो छिल जाता है, अलग हो जाता है, इसी को क्या बोलते हैं, friction, abrasion. High pressure fluid injection, बहुत ज़्यादा हाइड्रोलिक प्रेशर वगैरह होता है, वाटर या हाइड्रोलिक, उसमें अगर लीकेज हो गया तो बहुत प्रेशर से बाहर निकलता है, और जब बाहर निकलता है तो आपका बॉडी पार्ट्स अगर वहाँ पे है तो आपको वो होल कर देगा और टिश्यू तक पहुँच जाएगा, मतलब अंदर तक पहुँच जाएगा, है ना। तो ये mechanical hazards हैं जो कि मूविंग पार्ट्स के कारण जो है ऐसा होता है। और आइए इसको एक एक करके समझ लेते हैं, मैंने जो बताया, एक्सप्लेन किया उसको। जैसे क्रशिंग में आपने देख रहे हैं कि यहाँ पे ये फिक्स ऑब्जेक्ट है और ये मूविंग ऑब्जेक्ट है, और इस बीच में आप आ गए, मतलब ये आपको दबा रहा है, क्रश कर रहा है ना। और उसके बाद शियरिंग में मैं आपको क्या बताया कि दो फोर्स अलग अलग डायरेक्शन में, जैसे ये आप देख रहे हैं ये ऐसे काम कर रहा है बट ये फिक्स है, है ना, तो इसमें क्या होगा, ऐसे शियरिंग फोर्स लगेगा अलग अलग डायरेक्शन में, जिसके चलते कट जाएगा, टूट जाएगा। और ये इसको बोलते हैं कटिंग और ये सिवियरिंग। या तो आप उंगली यहाँ पे अगर जाएगा तो या तो क्या हो सकता है, पूरा पूरा यहाँ पे कट सकता है, या आधा उंगली कट सकता है इतना, या पूरा कट सकता है, तो इसको कटिंग और सिवियरिंग बोलते हैं। इंटेंजलमेंट, जैसे देख रहे हैं ना आप, ये मूविंग पार्ट्स है, ठीक है। अगर आपका कपड़ा वगैरह इसमें फंस जाए तो क्या होगा, आपको ये रोटेट करना चाहेगा, है ना, इसी को बोलते हैं इंटेंजलमेंट। अगर हिंदी में बोले तो उलझना, है ना, आदमी उलझ जाता है। जैसे कि खासकर कन्वेयर वगैरह में कोई लड़की अगर औरत काम कर रही है, बाल खुले हैं तो बाल फंस जाते हैं, स्कार्फ फंस जाते हैं, या लूज क्लोथिंग है तो वो फंस जाता है, वो सब इंटेंजलमेंट में ही तो आता है। ड्राइंग और इन और ट्रैपिंग के बारे में बताया था, जैसे गियर वगैरह है, जैसे आप कोई भी पार्ट्स यहाँ पे अगर फंस जाता है ना, अगर ये गियर इधर मूव करता है तो आपको अपने अंदर खींचना स्टार्ट करेगा, है ना, इसको बोलते हैं ड्राइंग इन और ट्रैपिंग। जैसे मैंने बताया ये रोबोट का आर्म है और ये मूव कर रहा है ऐसे, ठीक है ना, इधर उधर मूव कर रहा है। अगर आप इसके एरिया में आएंगे तो क्या होगा, ये आपको धक्का देगा, इसी को बोलते हैं इम्पैक्ट। और स्टैबिंग एंड पंक्चर में क्या होता है कि जैसे आप देख रहे हैं कि ये एक ग्राइंडर है और इसमें जो है आप कुछ भी ग्राइंड करते हैं तो उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स बाहर निकलते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स बाहर निकलते हैं और उसमें जो है फोर्स रहता है जिसके चलते वो आपको पंक्चर कर सकता है, स्टैबिंग यानी कि छेद सकता है। तो इसके fragment from the abrasive wheel से जो है निकलता है। उसके बाद फ्रिक्शन एब्रेजन, फ्रिक्शन और एब्रेजन में क्या होता है, ये जैसे आप देख रहे हैं ना, ये एक बेल्ट है, ठीक है ना, और ये मतलब ऐसा चीज़ से बना होता है जैसे हम किसी चीज़ में धार लगाते हैं ना कि शार्प करते हैं वैसे। तो इसमें हम लोग सपोज किसी नाइफ को हम लोग शार्प कर रहे हैं, ठीक है ना। अब आपका बॉडी पार्ट जैसे ही आपका उंगली टच होगा ना तो छील जाएगा, है ना, इसी को बोलते हैं फ्रिक्शन या एब्रेजन। उसके बाद mechanical hazard जो है हाई प्रेशर फ्लूइड इंजेक्शन भी उसमें ही आता है, जैसे injection caused by liquid release under the pressure, है ना। हाइड्रोलिक होस पाइप में लीकेज हो गया तो उससे जो प्रेशर से जो लिक्विड निकलेगा उसके बीच में जो भी आएगा उसे उसके बॉडी में इंजरी करेगा, यानी कि होल कर सकता है, काट सकता है। May have a small entry on but travel through tissue. इसमें बहुत अगर बहुत हल्का लीकेज है तो बहुत पतला सा छेद होगा, बट ये ट्रेवल करता है टिश्यू तक जाएगा आपके अंदर तक, है ना, और ये प्रॉब्लम कर सकता है। तो what are the non mechanical hazard which associated with machinery. अभी हमने mechanical के बारे में देख लिया, तो non-mechanical कौन कौन है, तो आइए उसके बारे में जानते हैं कि mechanical के अलावे कौन कौन से non-mechanical है। Non-mechanical मतलब इसमें मूविंग पार्ट्स नहीं रहेंगे, है ना। तो जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी, अगर कोई मशीनरी चल रहा है, मान लेते हैं कि एक ग्राइंडर अगर चला रहे हैं, एक ग्राइंडर है, यहाँ पे उसका व्हील लगा हुआ है और यहाँ हमने इलेक्ट्रिक से पावर सोर्स दिया हुआ है ना, है ना। तो अब ये यहाँ जो इलेक्ट्रिक पार्ट्स है तो इसके हजार्ड होंगे, और ये जो मूव कर रहा होगा ये मूविंग पार्ट्स के हजार्ड होंगे। तो ये है हो गया mechanical और ये हो गया non-mechanical, है ना। तो इलेक्ट्रिसिटी से अगर चल रहा है तो इलेक्ट्रिसिटी एक क्या है, non-mechanical hazard है, जो कि मशीनरी से ही रिलेटेड है क्योंकि मशीन उसी से चल रहा है। और नॉइज़ है, जैसे कि अगर ये कटिंग कर रहा है या ग्राइंडिंग कर रहा है तो नॉइज़ निकलेगा ही, और नॉइज़ क्या है, एक हजार्ड है। हजार्ड मतलब क्या, जिसमें कुछ नुकसान पहुंचाने की क्षमता हो, तो ये हमारे कानों को नुकसान पहुंचा सकता है। और वाइब्रेशन में अगर ये मशीनरी चलता है तो वाइब्रेट होता है, और वाइब्रेट होने से हमारे बॉडी के जॉइंट वगैरह में प्रॉब्लम होता है। हमने वाइब्रेशन का ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। हजार्डस सबस्टांस, है ना, बहुत सारे मशीनरी में जैसे कि ग्रीस, ऑयल ये सब डालते हैं, उसके वेपर स्मोक निकलते रहते हैं, है ना। तो इस तरह से कुछ अगर वहाँ है तो उस हजार्डस सबस्टांस के चलते हो सकता है, ये डिपेंड करता है सिचुएशन। और आयोनाइजिंग रेडिएशन, है ना, बहुत सारे मशीनरी जो है रेडिएशन देते हैं और ये नॉन आयोनाइजिंग या आयोनाइजिंग दोनों तरीके के हो सकता है, है ना। जैसे कि आप देखे होंगे एक्सरे वगैरह का जो यूज़ करते हैं, या बहुत सारे मशीनरी है जिसमें इस तरह का रेडिएशन का इंटरलॉक्स यूज़ करते हैं, तो उसके चलते हमें क्या है, रेडिएशन लग सकता है। एक्सट्रीम टेम्परेचर, जब मशीन मूविंग पार्ट जब मूव करते हैं तो वहाँ पे हॉट हो जाता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है उस मशीन का, और वह मशीन हमें नुकसान, मतलब टेम्परेचर जो है हमें नुकसान पहुंचा सकता है, हमारा स्किन जल सकता है, या हमें उसके हीट के रेडिएशन से हमारा बॉडी हीट हो सकता है। साथ में मशीनरी जब भी हम यूज़ करते हैं तो या तो स्टैंडिंग पोजीशन में या बैठ के, या जो भी पोजीशन उस मशीनरी के लिए है उसको, तो उसमें इर्गोनॉमिक्स प्रॉब्लम हो सकता है। स्विच कहीं ऊपर है बहुत ज़्यादा, या हम 8 आवर्स खड़ा होकर काम कर रहे हैं तो हमारे बैकबोन में प्रॉब्लम हो सकता है, तो इर्गोनॉमिक्स हजार्ड वहाँ पे हो सकता है। ये सब नॉन mechanical है। और अगर मशीनरी वहाँ पे है तो बहुत सारे आप सामान रखेंगे, उसके केबल्स हैं, उसके ग्रीस ऑयल लीकेज होगा, तो इसमें क्या होगा, स्लिप ट्रिप और फॉल हो सकता है, है ना। और साथ में फायर एंड एक्सप्लोजन हो सकता है। कैसे, मान लेते हैं पेट्रोल इंजन यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है कि उसके हीट से <clears throat> वहाँ पे आग पकड़ ले, और आग पकड़ ले तो दोनों केस हो सकता है, या तो फायर हो सकता है और नहीं तो वहाँ पे एक्सप्लोजन यानी कि ब्लास्ट हो सकता है, ठीक है ना। तो ये थे non-mechanical hazard. अगर आपको एग्जाम में आता है क्वेश्चन तो सिचुएशन बेस रहेगा, तो जिस तरह का मशीनरी रहेगा उसके अनुसार आपको यहाँ पे चुनने होंगे। तो ये मॉड्यूल एंड होता है, end of the module 9.3 exercise identifying the mechanical hazard. हमने mechanical hazard को पहचाना है ना, जिसमें शेयरिंग बहुत सारे तरह का है, और आइडेंटिफाइंग non-mechanical hazard, ये हमने दो चीज़ हमने देखा था, mechanical और non-mechanical hazard. Hazard तो हमने देख लिया, लेकिन इसके कंट्रोल करने का तरीका भी हम लोग देखेंगे। तो control measures for machinery hazard ये हमारा नेक्स्ट है, है ना। तो 9.4 control measures for machinery hazard, जो भी हमने mechanical और non-mechanical पढ़े थे, तो उसको कैसे कंट्रोल करें, आइए देखते हैं। तो मशीनरी सेफगार्डिंग मेथड है ना, कोई भी मशीन को सेफगार्ड करने के लिए, मतलब कि उसको safety इंश्योर करने के लिए हम कई तरह का गार्ड यूज़ करते हैं। चाहे वो गार्ड हो सकता है फिक्स guard. फिक्स guard मतलब कोई मूविंग पार्ट है और उसके चारों तरफ हम लोगों ने कवर्ड दे दिया है ना, जैसे आप देख रहे हैं ना, ये फिक्स गार्ड है ना। इंटरलॉकिंग guards में क्या होता है, जैसे ये हमने फिक्स गार्ड तो दे दिया, लेकिन इसके अंदर जाना है हमें कभी कभी, तो हम इस गेट में एक सेंसर लगा देंगे, जैसे ही ये गेट ओपन होगा ना, ये मशीन बंद हो जाएगा, है ना। तो ये क्या होगा, हमने गेट से उसको इंटरलॉक कर दिया।
तो उसके बाद adjustable self adjusting guard, कुछ गार्ड ऐसे होते हैं जैसे व्हील के ऊपर लगे रहते हैं, तो जब आप इसको काम करना होगा तो ये गार्ड थोड़ा ऊपर हो जाएगा, और जब आप काम नहीं करेंगे तो ये गार्ड अपने आप नीचे हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको adjustable या सेल्फ एडजस्टिंग guard बोलते हैं। सेंसिटिव प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी कि ट्रिप डिवाइस। मान लेते हैं कि आप इस मशीन चल रहा है, यहाँ एक मैट लगा दिया आपने उसके नीचे, जैसे ही कोई आदमी उस मैट के ऊपर जाएगा ना, मशीन बंद हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, sensitive protective equipment trip device. या उसके मूविंग पार्ट है, वहाँ पे आपने एक सेंसर लगा दिया, जैसे ही कोई आदमी उसके अंदर हाथ घुसाने की कोशिश करेगा ना, तब सेंस करेगा कोई आदमी कोई पार्ट आ रहा है इसके अंदर में, और तुरंत मशीन बंद हो जाएगा। तो ये सब क्या है, इसको सेंसिटिव प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बोलते हैं। और two-hand control क्या होता है, कोई मशीन चल रहा है और मान लेते हैं कि हम अपने एक हाथ उसके अंदर बार बार घुसा रहे हैं, तो मशीन तभी ऑपरेट होगा जब वहाँ पे दोनों स्विच दोनों हाथों से दबाएंगे, यानी कि दोनों हाथ हमारा इंगेज रहेगा तभी वो जाके मशीन ऑपरेट होगा। इसमें क्या होता है ना कि एक हाथ को फंसने के लिए बचाया जाता है इस तरह से। उसके बाद इमरजेंसी स्टॉप कंट्रोल, यानी कि ये मशीन है, यहाँ पे एक बटन हमने लगा दिया कि अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो कोई आकर जस्ट इसको दबा देगा तो ये क्या होगा, बंद हो जाएगा मशीन। तो इससे भी हम लोग सेफ गार्डिंग करते हैं। protective appliances है बहुत सारे, जैसे बहुत दूर दूर से यूज़ करते हैं हम लोग, आगे देखेंगे। और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जैसे कि non-mechanical hazard, जैसे नॉइज़ वगैरह से बचने के लिए हम लोग पीपीई का यूज़ करते हैं, और साथ में लोगों को समझा देते हैं, बता देते हैं, ट्रेनिंग दे देते हैं, सुपरविजन रखते हैं। इससे भी हम mechanical non mechanical hazard से, हम लोग machinery hazard से हम किसी को बचा सकते हैं। तो मशीनरी सेफ गार्डिंग मेथड जो है, सबसे पहले हम लोग कोशिश करते हैं कि फिक्स्ड वहाँ पे गार्ड लग जाए, और फिक्स अगर नहीं लग पाता है तो हम लोग इंटरलॉक लगाते हैं या दोनों लगाते हैं, है ना। उसके बाद अगर ये है adjustable self adjusting guard लगाते हैं, और लास्ट में ट्रिप वाला, है ना। तो ये इस तरह का हायरार्की यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सबसे पहले हमें कोशिश करना होता है कि फिक्स लगा दे, फिक्स ज़्यादा इफेक्टिव है। तो ये फिक्स गार्ड आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक पुली है यहाँ पे है और एक पुली यहाँ पे है, दोनों पुली मूव कर रहे हैं। तो दोनों पुली अगर मूव कर रहे हैं तो यहाँ पे बेल्ट लगा हुआ है, तो इसमें कोई किसी आदमी का बॉडी पार्ट्स फंस सकता है। तो ये फंसने से क्या होगा कि मतलब कि क्रश हो जाएगा यहाँ पे, है ना, या क्या बोलते हैं उसको, अपने अंदर खींच लेगा, है ना, ड्राइंग इन हजार्ड होगा। तो ये क्या है, completely prevent access to dangerous part of the machinery. ये पूरी तरह से आदमी को प्रिवेंट करता है कि इसके अंदर हाथ ना जाए या कोई सामान ना जाए। Are fixed in placed, और ये अपनी जगह पे होना चाहिए। और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है कि required a tool for removal, इसका टूल चाहिए इसको रिमूव करने के लिए, यानी कि स्पैनर वगैरह चाहिए इसको रिमूव करने के लिए, ये इसका लिमिटेशन है। और <clears throat> apart from mechanical hazard, what hazards can fixed guard provide protective against.
तो apart from mechanical hazard, what hazard fix guard provide protection against. तो फिक्स जो guard है वो आप अगर वहाँ पे कोई इलेक्ट्रिसिटी अगर कुछ पार्ट है वहाँ पे, उससे भी आपको बचा सकता है, क्योंकि आप उधर हाथ ना ले जाएंगे, कोई आपका पार्ट नहीं जाएगा, तो इलेक्ट्रिसिटी से ही बचाएगा फिक्स guard. रेडिएशन से ही बचाएगा, क्योंकि रेडिएशन में क्या होता है, यहाँ पे कोई चीज़ अगर रेडिएट हो रहा है उसमें से, तो अगर इसको अगर एक गार्ड लगा दे तो जो भी इधर व्यक्ति रहेगा उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये तो गार्ड लग गया, मतलब कि ये अब ये लेयर जो है ये रेडिएशन को इस साइड से इस साइड नहीं जाने देगा, है ना। तो इससे ही बताता है। हॉट सरफेस के ऊपर अगर आपने गार्ड लगा दिया तो अब उस कोई आदमी उस चीज़ को टच नहीं कर सकता है, तो उससे ही बचाता है। नॉइस जानते हैं ना कि कोई बैरियर अगर दे दिया जाए तो नॉइस जो है ज़्यादा बाहर नहीं आता है, तो नॉइस से ही बचाएगा। इंजेक्शन और ऑफ स्वार्फ और डस्ट, जो भी डस्ट वहाँ से निकलेंगे ना उसके ऊपर भी अगर हम लोग गार्ड लगा दे तो उससे ही बचाएगा। तो आप देख रहे हैं ना कि दोनों से बचा रहा है, mechanical और non-mechanical से ही फिक्स guard बचा रहा है। अब बात आ गई इंटरलॉक guard, है ना। तो इंटरलॉक guard मैंने बताया था कि ये क्या होता है, दो चीज़ को इंटरलॉक कर देते हैं। तो इसमें क्या है, guard open, power to machine is disabled when guard is open. अब हमने कोई मान लेते हैं ना कि यहाँ मूविंग पार्ट है, इसके ऊपर फिक्स guard हमने लगा दिया। अब इस guard को जैसे ही हटाएंगे ना तो इसके ऊपर एक इंटरलॉक लग जाएगा, और जैसे ही ये आप guard हटाएंगे ना ये मशीन बंद हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको बोलते हैं कि अगर कोई guard को बाईपास कर रहा है ना तो भी ये काम करेगा। Power to machine is disabled, यानी कि बंद हो जाता है machine when guard is open and it will not operate until the guard is in place, ठीक है ना। जब तक guard अपने जगह पर ना आ जाए तब तक ये ऑपरेट नहीं होगा। उसके बाद जो है guard जैसे ही क्लोज होगा तो guard is locked shut until the machine has return to safe condition, तब जाके ये फिर से जो है the guard is locked shut until the machine has return to safe condition. The act of opening in the guard stop the dangerous part of machinery and disable power, है ना। तो किसी तरह का भी अगर उसमें कोई आदमी अपना बॉडी पार्ट्स या उस गार्ड को बाईपास करता है तो ये ऑपरेट होता है, मशीन डिसेबल हो जाता है, और जैसे ही उसको क्लोज किया जा सकता है फिर से इनेबल आप कर सकते हैं, मशीन को चालू कर सकते हैं। इसका लिमिटेशन क्या है कि can bypass the system, ठीक है, इसको बाईपास भी किया कर देते हैं कई जगह पे। इंटरलॉक बार बार माल फंक्शनिंग करता है, अच्छा से काम नहीं करता है, तो लोग इसको बाईपास कर देते हैं। Person may gain access by closing the guard around them, ठीक है ना। तो पर्सन जो है आप guard को बंद करके उसमें एक्सेस ले सकते हैं।
Needs rule to be enforced, इसमें क्या है कि आपको गार्ड को बाईपास नहीं करना है, ऐसा रूल बनाना पड़ेगा तब जाके ये सही से काम करता है। उसके बाद आ गया थर्ड जो है adjustable and self adjusting guard, है ना। तो adjustable में जैसे कि आप देख रहे हैं ना, ये व्हील मूव कर रहा है ना, तो ये व्हील ऊपर और नीचे जाते आते रहता है, तो ये गार्ड भी उसी के अनुसार ऊपर नीचे मूव करता रहेगा, है ना। यहाँ पे स्प्रिंग सिस्टम रहता है, ये गार्ड ऊपर नीचे मूव करते रहता है, जिससे कि कोई बॉडी पार्ट इसमें जितना ज़रूरत हो ना उतना ही यहाँ पे ओपन हो, है ना। तो वर्क प्लेस ये जो है ना, ये आपका वुड है, इसके अंदर इन हो रहा है तो उतना ही जगह है, उससे ज़्यादा जगह नहीं है। आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं कि कितनी मोटाई की आप लकड़ी इसमें घुसा रहे हैं, तो इसको बोलते हैं adjustable guard, है ना। तो use when it is not possible to prevent access to dangerous part, जैसे फिक्स गार्ड नहीं लगा सकते, इंटरलॉक नहीं लगा सकते, तो हम लोग adjustable guard लगाते हैं। और इसको set manually to range of position by the operator, है ना। ये ऑपरेटर जो है अपने अनुसार एडजस्ट करता है। और एक होता है सेल्फ एडजस्टिंग, जैसे कि यहाँ पे हम लोग क्या है पाइप वगैरह रख के या चैनल वगैरह रख के काटते हैं इससे, है ना। तो जब हम ये व्हील अंदर जाएगा इसमें तो ये टच होगा यहाँ पे, तो ये क्या है ना ऊपर नीचे मूव करते रहता है, यानी कि अपने आप ये सेल्फ एडजस्ट होते रहता है। तो usually spring loaded to adjust itself to the work place and require no adjustment by the operator. ये अपने आप को एडजस्ट करते रहता है, है ना। तो इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि ऑपरेटर इसको एडजस्ट करे। अब बात आ गई सेंसिटिव प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी कि ट्रिप डिवाइस, है ना। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये एक ड्रिल मशीन है और इसके बगल में ही एक सेंसर इस तरह का लगा दिया गया है ना, कि कोई भी इसको टच करेगा ना तो ये मशीन डिसेबल हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक है ना। तो not a physical barrier, ये फिजिकल बैरियर नहीं होता है, आप इस सेंसर रहने के बाद भी टच कर सकते हैं, बट जैसे ही सेंस करेगा कोई टच करने आ रहा है ना तो ये ट्रिप हो जाएगा। और use sensor to detect presence of operator and stop the machine, है ना। They include pressure mat, यहाँ पे जैसे जैसे आप जहाँ पे काम कर रहे हैं यहाँ पे एक प्रेशर मैट लगा सकते हैं, इसके ऊपर कोई भी व्यक्ति आएगा तो उसका लोड के कारण ये बंद हो जाएगा मशीन। ट्रिप बार है, जैसे आप ट्रिप बार ये देख ही रहे हैं, कोई भी इसको टच करेगा तो ये ड्रिल बंद हो जाएगा। फोटो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस कुछ होते हैं, जैसे आप देख रहे हैं ना ये फोटो इलेक्ट्रिक डिवाइस है जिसमें ये इसके आसपास में अगर कोई आएगा ना तो उसको सेंस करेगा कोई व्यक्ति आया हुआ है और ये मशीन बंद हो जाएगा, ठीक है ना। इसके लिमिटेशंस भी हैं।
Two-hand control, जैसे मैं बताया कि ये मशीन यहाँ पे होल करने के लिए बना हुआ है, ठीक है ना। अब क्या होगा कि एक आदमी इसके अंदर प्लेट में हाथ घुसाएगा, ठीक है, तो जब तक यहाँ पे इस जो भी स्विच है दोनों हाथ से कोई पकड़ेगा नहीं उस स्विच को, तब तक ये मशीन ऑपरेट नहीं होगा। यानी कि design to protect the operator's hand, control should be more than a hand span apart, ठीक है, must active at the same time, ये एक्टिव होना चाहिए उस समय। और releasing control must stop the machine immediately, यानी जब तक दोनों ये कोई हाथ से पकड़ेगा नहीं ना तब तक ये मशीन ऑपरेट नहीं होगा। ये है इसका। और इसके लिमिटेशंस भी हैं। लिमिटेशन ये है कभी काम करता है कभी नहीं करता है, जिसके चलते जो है, या हो सकता है कि किसी दूसरे बॉडी पार्ट से उसको कोई पकड़ लिए, या हो सकता है दो ऑपरेटर उसको आके पकड़ ले, तो दोनों ऑपरेटर का एक एक हाथ फ्री हो जाएगा। ऐसे समय में एक्सीडेंट होता है। खासकर आप देखेंगे ना ऑटोमोबाइल में जब काम करेंगे ना आप, तो वहाँ पे ये मशीन प्रेस वगैरह में हो रहता है, क्योंकि प्रेस में हम लोग क्या करते हैं, अपना हाथ अंदर करते हैं और प्रेस को रिलीज़ करते हैं, ठीक है ना, माने सीट पे काम करते हैं। तो हो सकता है गलती से जब हमारा हाथ अंदर हो ना, तो उस समय मशीन रिलीज हो जाए, हम दबा दें, तो दोनों तरफ एक वहाँ पे स्विच रहता है, दोनों स्विच को जब एक साथ दबाएंगे तब मशीन जाके नीचे आएगा। तो लेकिन कभी कभी लोग ऐसा भी करते हैं, अपना सिर घुसाए हुए हैं अंदर में और उसको दबा देते हैं, तो अब उनका सिर जो है, सिर को कैसे बचाया जाए, तो ये सब प्रॉब्लम होता है। लेकिन बहुत हद तक प्रयास किया जाता है कि किसी तरह का आदमी गलती करने के बाद भी उसका बॉडी पार्ट्स कोई ना फंसे उस मशीन में, लेकिन फिर भी हर चीज़ का तो एक लिमिटेशन होता है। इमरजेंसी स्टॉप कंट्रोल जो है, आप देखे होंगे कि रेड कलर का रहता है ये, और इसके ऊपर स्टॉप लिखा रहता है, और इसको दबाने से मशीन तुरंत बंद हो जाता है। ये मशीन के आसपास में रहता है। और इसके बारे में ये जानते हैं कि should bring the machine to safe stop as quick as possible. जैसे मान लेते हैं कि कोई आपका बॉडी पार्ट फंस रहा है या मशीन अच्छे से काम नहीं कर रहा, तुरंत आप इमरजेंसी मारेंगे, मतलब स्टॉप बटन दबाएंगे, इमरजेंसी स्टॉप, और मशीन तुरंत सेफ कंडीशन में रुक जाएगा। Machine can only be restarted using reset button. अब यहाँ पे रीसेट बटन भी रहता है, जहाँ पे स्टॉप होगा उसके बगल में पैनल में स्टार्ट करने के लिए, तो एक रीसेट होगा और एक स्टार्ट होगा, है ना। तो वहाँ से रीसेट करने के बाद ही फिर स्टार्ट किया जा सकता है, ऐसे नहीं। या हो सकता है पैनल से जो मेन पैनल है वहाँ पे जाके उसको री स्टार्ट करना पड़ेगा, मतलब कि रीसेट करना पड़ेगा। तो release of the button should not restart the machine. इसको अगर इमरजेंसी स्टॉप को अगर रिलीज़ करते हैं ना तो स्टार्ट नहीं होगा, इसको रिलीज भी करना पड़ेगा और यहाँ पे जाके रीसेट भी करना पड़ेगा, तब जाके फिर मशीन स्टार्ट होगा। इसके लिमिटेशन भी, सबके तो लिमिटेशन भी रहते हैं।
अब आ गई प्रोटेक्टिव अप्लायंसेज। कुछ ऐसे अप्लायंसेस है जो कि हमको मूविंग पार्ट्स के अंदर हाथ रखने से मना करता है और इसको बोलते हैं protective appliances, design to keep operator hand away from the danger. जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक मान लेते हैं कि कोई कटिंग है और आप अगर अपना हैंड इसमें अंदर ले जाते हैं तो आपका हैंड यहाँ पे हो सकता है कट हो जाए। तो इसके लिए एक डंडे का यूज़ कर रहे हैं ना, यहाँ पे स्टिक का यूज़ कर रहे हैं, जिससे कि आपका हाथ अंदर ले जाने के, जैसे आप देखे होंगे ना, जब हम 100 मील देखे होंगे जिसमें लकड़ी को हम प्लांक में चेंज करते हैं पतला पतला, तो वहाँ पे जब इंड में लकड़ी होता है ना तो एक डंडे के सहारे से उसको धकेला जाता है, तो इससे क्या होता है कि उसका हाथ कटने का चांस नहीं होता है। तो उसी तरह का इसको बोलते हैं पुश स्टिक्स, है ना, जिग्स, क्लैम्प्स, ये जो क्लैम्प वगैरह का यूज़ करते हैं, इससे ये सभी एक प्रोटेक्टिव अप्लायंसेज है जो कि आपको mechanical hazard से बचाता है। अब कुछ स्पेसिफिक मशीनरी एग्जांपल्स हैं हजार्ड्स एंड कंट्रोल। आप जानते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग एंड मेंटेनेंस मशीनरी कुछ है जहाँ पे हम लोग जैसे बेंच टॉप ग्राइंडर आपने देखा होगा, बेंच के ऊपर रखते हैं ग्राइंडर और ग्राइंड करते हैं जो भी है। pedestal ड्रिल जो है ये भी बेंच के ऊपर ही जनरली रहता है, आप देखे होंगे, और हम लोग ड्रिल करते हैं। तो इसके हम लोग हजार्ड और कंट्रोल मेजर देखने वाले हैं आगे में। और रिटेल मशीनरी जैसे कि आप देखे होंगे कि बहुत सारा मटेरियल ऐसा होता है जो कि स्क्रैप हो जाता है और बड़ा बड़ा स्क्रैप जैसे हो जाता है, अब उसको छोटा करके हम उसको फिर से रिसाइकलिंग के लिए भेजना है तो उसको compactor बोलते हैं, ये रिटेल मशीनरी है। और एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर मशीनरी जैसे cylinder mover है ना, स्ट्रीमर, ब्रूज कटर और चेनसॉ, ये जो हम एग्रीकल्चर में यूज़ करते हैं। और उसके बाद कंस्ट्रक्शन मशीनरी जैसे कि सीमेंट मिक्सर, हम लोग सीमेंट मिक्सिंग के लिए यूज़ करते हैं, इसमें क्या हजार्ड और कंट्रोल होंगे आगे हम लोग देखने वाले हैं। बेंच माउंटेड सर्कुलर सॉ है ना, जो बेंच माउंटेड होता है सर्कुलर, जिसको हम लकड़ी को काटने का यूज़ करते हैं, तो ये सब हम लोग देखने वाले हैं कुछ मशीनरी जो कि कॉमनली यूज होता है। तो choose one of the specific machines and outline the hazard. ये एक मशीन ही है ये एक, है ना, पोर्टेबल है ग्राइंडर। तो इसमें क्या क्या हजार्ड्स हैं और mechanical और non-mechanical, और इससे क्या कंट्रोल मेजर है, आइए देखते हैं। तो इसमें mechanical hazard क्या क्या है आप बताइए। Mechanical hazard क्या है इसमें, ये मूविंग पार्ट है, ये mechanical hazard है ना, पंक्चरिंग कर सकता है, कट कर सकता है, एब्रेजन कर सकता है, है ना। और non-mechanical क्या क्या है, इलेक्ट्रिसिटी है, ये नॉइज देगा, हीट देगा, यही सब तो है। तो इसके कंट्रोल मेजर क्या क्या होंगे, तो ये देखिए मूविंग पार्ट है, इसके ऊपर एक गार्ड लगा दे, फिक्स गार्ड लगवा दे इसके ऊपर, है ना। इसके वायर इलेक्ट्रिसिटी हजार्ड ना आए, हमको इलेक्ट्रिक्यूशन ना हो, इसके लिए सारे वायर इसके ठीक ठाक होने चाहिए, इसकी टेस्टिंग होनी चाहिए, है ना। और साउंड से बचने के लिए हम ईयर प्लग, ईयर मफ का यूज़ करेंगे। और वाइब्रेशन भी है, वाइब्रेशन से बचने के लिए हम लोग ड्राई हैंड और मशीनरी का प्रॉपर मेंटेनेंस कराएंगे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं ना कि mechanical इसके क्या क्या कंट्रोल मेजर होंगे। आप और भी बहुत सारे सजेस्ट कर सकते हैं, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। और ये कुछ मशीन है जिसके हम लोग हजार्ड एंड कंट्रोल मेजर देखने वाले हैं एक एक करके। तो आइए देखते हैं बेंच टॉप ग्राइंडर। ये बेंच टॉप ग्राइंडर है, इसमें क्या क्या खतरे होंगे आप बताइए। इसमें mechanical में अगर देखें तो मूविंग पार्ट है, तो इसमें इंटेंजलमेंट, इससे जो एब्रेशन हो सकता है, इसके कुछ जो पार्ट छोटे छोटे निकलेंगे वो आपको पंचर कर सकते हैं, है ना। तो यही तो है non-mechanical hazard में, इसमें से नॉइस निकलेगा, इसमें से हीट निकलेगा, है ना, यही सब तो है। वाइब्रेशन भी हो सकता है। तो इसके कैसे बचे, तो बचने का क्या उपाय है? तो mechanical के लिए इसमें guard है, जैसे आप देख रहे हैं इसमें इंटर मूविंग guard है, है ना, इसको सब चेक करना है। और इंटरलॉक्स की ज़रूरत हो तो, अगर इंटरलॉक्स की ज़रूरत हो तो वो भी लगाना है, लेकिन यहाँ पे उसे ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और इस पंक्चर वगैरह ना करे इसके लिए आपको ग्लव्स वगैरह का यूज़ करना है। और इसके हीट से बचने के लिए आपको वही लेदर ग्लव्स का यूज़ करना है। साउंड से बचने के लिए आपको ईयर प्लग वगैरह का यूज़ करना है। इसके वाइब्रेशन से बचने के लिए आपको प्रॉपर मेंटेनेंस कराना है। तो यही सब तो है। और उसके बाद pedestal ड्रिल में क्या क्या खतरे होते हैं आप खुद सोचेंगे ना तो आपको ज़्यादा मिल जाएगा। मैं कुछ आपको हिंट दे देता हूँ केवल कि इसमें आप mechanical में आप देखेंगे कि mechanical में कौन कौन सा यहाँ पे प्रैक्टिकल है, non-mechanical में आप देखेंगे कौन कौन सा प्रैक्टिकल है, है ना। और जो मैंने कंट्रोल मेजर सजेस्ट किए थे दोनों के लिए, उसके लिए आप अप्लाई करेंगे यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पे ये मूविंग पार्ट है, तो मूविंग पार्ट से mechanical hazard, साउंड आएगा मतलब non-mechanical hazard, और कंट्रोल मेजर तो आपको पता ही है, guard लगाना है, इंटरलॉक्स लगाने हैं, है ना। तो जहाँ भी जो अप्लीकेबल है आप उसमें ऐसा करेंगे। जैसे चेन सॉ है, चेन सॉ में क्या क्या खतरे हैं? चेन सॉ है कि आपका यहाँ पे इसमें से साउंड आएगा। पहला बात तो ये चेन चलता रहता है ना ऐसे, तो ये चेन ये मूविंग पार्ट से तो ये आपको कट कर सकता है, है ना, तो ये आपको ध्यान देना है। इसमें पेट्रोल है तो ये भी एक non-mechanical hazard है, इसमें आग लग जाता है कभी कभी, है ना। इसके साउंड है, नॉइज़, वो क्या है आपका non-mechanical hazard है, उससे बचने के लिए आपको ईयर मफ, ईयर प्लग का यूज़ करना है, है ना।
उसके बाद ये हॉट हो जाता है तो इसके लिए देख रहे हैं यहाँ पे ग्लव्स का यूज किया जा रहा है, लेदर ग्लव्स का। तो आप पता करिए इस मशीन में, और आप क्या करिए ना, एक पेज लीजिए और इसके सारे हजार्ड्स को लिखिए और कंट्रोल मेजर्स को लिखिए। जितना आप प्रैक्टिस करेंगे ना आपको ज़्यादा आएगा। नेट का भी हेल्प ले सकते हैं, है ना। इस तरह का ही क्वेश्चन तो पहले प्रैक्टिकल में पूछता था कि बताओ एक compactor है वहाँ यूज़ कर रहे हैं तो किस तरह का हजार्ड और उस किस तरह का रिस्क है वहाँ पे, इस तरह क्वेश्चन पूछता था। लेकिन आज कल जो है अभी केवल एक ही पेपर हो गया है और प्रैक्टिकल हो गया है, तो उसमें फिर भी आपको जो GC2 का पेपर का रिपोर्ट बनाना है ना, तो आपको ज़्यादा इस सब नहीं मालूम रहेगा तो आप वहाँ अच्छे से नहीं लिख पाएंगे। compactor में क्या होता है, जैसे कैटून वगैरह आप देख रहे हैं ना, ये सब जो इसको क्या करता है, दबा के छोटा कर देता है ताकि रिसाइकलिंग हो पाए। इसमें कोई अगर आदमी गिर जाए तो क्या होगा, उसको भी क्रश कर देगा, है ना। और अगर कुछ इसमें जब क्रश करेगा, जब इसको कॉम्पैक्ट करेगा तो साउंड भी आएगा। इलेक्ट्रिक से चलेगा तो इलेक्ट्रिकल हजार्ड है, है ना। तो ये आप खुद लिस्ट करिए एक कॉपी पेन लेके। तो requirement for guards and safety device की क्या रिक्वायरमेंट है, मैंने बता दिया कि आपको गार्ड लगाना है, लेकिन उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे गार्ड लगाएंगे, है ना, क्या उसका स्टैंडर्ड होना चाहिए, कुछ तो स्टैंडर्ड होना चाहिए ना। तो इसका स्टैंडर्ड ये है कि मीट रिलेवेंट स्टैंडर्ड, जो भी वहाँ गवर्नमेंट का स्टैंडर्ड है ना उसको रिलेवेंट, उसको मीट करना चाहिए। जैसे कि अब अगर इंडिया में आप काम कर रहे हैं तो IS, हर चीज़ का IS code है, उस कोड के अनुसार गार्ड होना चाहिए, है ना। अगर आप यूरोप में काम कर रहे हैं तो यूरोप के अनुसार, ब्रिटेन में काम कर रहे हैं तो ब्रिटिश उसके अनुसार, USA में काम कर रहे हैं तो ओसा का जो स्टैंडर्ड है वहाँ पे उसके अनुसार आपको गार्ड बनाने हैं, है ना, उसका। और जनरल ये कहता है कि स्ट्रॉन्ग और रोबोस्ट होना चाहिए, कि मतलब कि किसी तरह का बाहरी आप मतलब कि इतना मजबूत होना चाहिए ताकि रोक पाए जिस चीज़ को रोकने के लिए उसको बनाया गया है। और compatible with the machine operation, है ना, जो मशीन ऑपरेशन जो वहाँ पे हो रहा है उससे कंपेटिबल हो, ऐसा ना हो कि आपने लगा दिया और ऑपरेशन ही रुक गया। नॉन इजी टू डिफेक्ट होना चाहिए, यानी कि उसको बाईपास नहीं किया जा सके, तो उस गार्ड को तुरंत नहीं हटाया जा सके, उसको हटाने के लिए कोई टूल्स की आवश्यकता हो, बढ़िया मजबूत, है ना। उसके बाद अलाउज विजन, यानी कि गार्ड ऐसा भी होना चाहिए कि अंदर दिखे, जैसे कि नेट लगा देते हैं ना तो अंदर दिखता है कि कोई मूविंग पार्ट चल रहा है या कुछ जो भी प्रॉब्लम है उसको बाहर से देख सकते हैं। तो अगर बाहर से देख सकते हैं, बार बार गार्ड हटाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अलाउ वेंटिलेशन, जैसे कि गार्ड लगा दिया उसमें हवा जा ही नहीं रहा है तो अब क्या होगा, वो पार्ट हीट हो जाएगा, तो इस तरह का वेंटिलेशन भी उसमें अलाउ करना चाहिए। वो ईजी टू मेंटेन, उसका मेंटेनेंस ईजी हो। और design to allow for maintenance, है ना, ऐसा हो कि ताकि गार्ड को हटा के मेंटेनेंस करके फिर से लगाया जा सके। और does not increase overall risk, guard का काम है रिस्क को कम करना, वो रिस्क को बढ़ाना नहीं चाहिए, है ना। तो इस तरह का ये रिक्वायरमेंट है कि कोई भी गार्ड या safety device जो है इस रिक्वायरमेंट को, जो अभी मैंने जनरल बताया, इस रिक्वायरमेंट को मीट करना चाहिए, क्योंकि नहीं मीट करेगा तो फिर वो गार्ड ज़्यादा समय तक वहाँ रह नहीं पाएगा और हम लोग गार्ड को यूज़ भी नहीं कर पाएंगे हमेशा, है ना। तो अगर ये सब होता है मतलब कि वो गार्ड बहुत अच्छा है। तो आप जब भी गार्ड का सिलेक्शन करेंगे तो ये सब चीज़ों को ध्यान ज़रूर देंगे। अब the identify the guards and protective device, इसमें किस तरह का गार्ड लगा हुआ है आप देख रहे हैं ना कि फिक्स गार्ड लगे हुए हैं, है ना। यहाँ पे आप देख रहे हैं ना कि लॉक भी लगा हुआ है कि कोई लॉक लग जाएगा, ये गार्ड तभी ओपन होगा जो अब अगर वो चाबी यानी कि लोटो का यूज हुआ है, है ना। तो ये पूरा element कंप्लीट हो गया। आइए देखते हैं कि हमने क्या क्या सीखा ये पूरे element में। तो हमने सीखा कि some basic management issues that must consider when introducing work equipment. कोई भी वर्क इक्विपमेंट को हम अगर हम साइट पे लाते हैं तो हमें क्या क्या देखना चाहिए उसमें, टास्क के अनुसार हो, इन्वायरमेंट के अनुसार हो, है ना। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि hazard and precaution associated with the simple hand tool, simple hand tool में क्या हजार्ड और प्रिकॉशन थे ये हमने देखा, एंड पोर्टेबल पावर टूल में क्या क्या हजार्ड और प्रिकॉशन थे ये हमने देखा, है ना। उसके बाद हमने देखा कि explain the mechanical and non mechanical hazard of machinery, mechanical और Non mechanical दोनों के बारे में हम लोगों ने देखा था। Explain the basic characteristic of fix guard, fix guard कैसा होना चाहिए, इसकी क्या लिमिटेशन है ये भी हम लोगों ने देखा था। adjustable guard का क्या विशेषता है, सेल्फ एडजस्टिंग गार्ड की क्या कैरेक्टरिस्टिक है, है ना, क्या उसकी प्रॉपर्टीज़ है, और इंटरलॉक गार्ड की क्या इसकी प्रॉपर्टीज़ है ये हमने देखा था। ये हमने चारों गार्ड के बारे में देखा था। उसके बाद हमने देखा कि trip device, two hand control और protective appliances of emergency stop, ये हमने देखा था। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि outline the basic requirement of guard and safety device, कोई भी गार्ड और safety device उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए हम लोगों ने जस्ट पहले देखा, है ना। और कुछ मशीनरी के हजार्ड और प्रिकॉशन हमने खुद बताए थे, आपको बताया था कि आपने दोनों को लिस्ट करना है, जैसे कि बेंच टॉप ग्राइंडर है, pedestal ड्रिल है, cylinder mower है, स्ट्रीमर है, चेन सॉ है, compactor है, सीमेंट मिक्सर है, bench-mounted circular saws है। तो इसको आपको हजार्ड एंड प्रिकॉशन लिखने हैं। उसके बाद सबसे लास्ट में identify the type of guard and other protective measures to ensure safety in use of bench top grinder, है ना, प्रिकॉशन क्या क्या है उसमें, और pedestal drill, cylinder mower, strimmer, chainsaw, compactor, cement mixer, bench mounted circular saw, है ना। तो ये हम लोगों ने ये पूरे element में सीखे। तो आपको जो जो अगर नहीं इसमें आया होगा ना तो आप बुक एक बार देखिए तो आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। और अभी मैंने अभी यहाँ तो ऑनलाइन पढ़ाता ही हूँ, मैंने अभी सोचा है कि कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो कि जॉब करते हैं और पढ़ना चाहते हैं, बट ये वीडियो से उनको हर एक चीज़ क्लियर नहीं हो रहा है, क्योंकि इंटरेक्शन होना चाहिए टीचर और जो स्टूडेंट है, तभी जाकर उनको ज़्यादा समझ में आता है। तो इसके लिए मैंने अभी माइक्रोसॉफ्ट टीम या जूम वगैरह पे जो है मैं क्लासेस देता हूँ। तो अगर आपको उसमें अलग अलग से आपको पर्सनली पे करना पड़ेगा। तो अगर आपको ऐसा कुछ लगता है कि आपको पर्सनली कुछ क्लास लेने चाहिए या हमारे डाउट्स क्लियर होने चाहिए तो आप हमारे नंबर पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मैं दे दूँगा, <clears throat> उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और जो भी एक्स्ट्रा फ़ी है आप पे करके आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और मैंने अभी ओपन बुक एग्ज़ाम चल रहा है तो GC2 या GC1 में भी कुछ हेल्प कर रहा हूँ स्टूडेंट्स का, जिससे कि उनको काफ़ी मतलब कि मदद मिले पास होने में। तो अगर आप उस तरह का भी आपकी ज़रूरत है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो I hope आपको ये पूरा element समझ में आया होगा। Thanks for watching.